अरे चिंटुआ नाचना बंद कर तुम सब जल्दी से तयार हो जाओ ट्रेन स्टेशन पर कब से खड़ी है तो मैं अभी टेंपो लेकर आता हूँ नहीं तो अगर ट्रेन चली गई तो हम डैनासोर को नहीं देख पाएंगे अहाँ जल्दी चा चिंटु चलो अब जल्दी से तुम जोनों भी तयार हो जाओ पापा ममी चिंटी सब आ जाओ मैं टेंपो लेकर आ गया हूँ हम आ रहे हैं चिंटु अब जल्दी जल्दी टेंपो में बैक जाओ अरे ट्रेन को सिधी मा रही है लगता है अब ट्रेन चलने ही वाली है तेंपो को अर्टेज चला चिंटुआ घिक है पापा अब देखो तेंपो को कैसे उराता हूँ हाँ कि अभे दिने का ऑन्याय याण कर देखा। अभी कर्दूँ… अभी कर देखा不過 trout एक हैं.. अभी कर है अटराण को या टेखा। आहाँ मझे तेंपो का ग catalog कर रहा हूह मझे थेंपो का ब्रेक खेल हो गया है और इसका क्वाइब हाँ कोई समान कां नहीं कर रहा पिहा ऋ नो अरे मम्मी ये टेंपो को ट्रेड के लाइन पर ही चलने लगा और आगे से ट्रेन भी आ रही है अरे चिंटुआग पुछ तो कार जल्दी टेंपो को ट्रेन की लाइन करते हटा नहीं तो डैनासोर देखने चले थे कहीं हस्पिटल देखना ना पड़ जाए मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूं पापा ट्रेंपो अपने आप ही धर उधर चल रही है ममी मुझे बहुत डर नग रहा है दूँआ ट्रेंपो इस ट्रेंपो पर चटली बना देगी और हमारा भी अजी आप क्यों नहीं कुछ कर रहे हो चिंटुआ के पापा उन्हें क्या करूँ ट्रेंपो तो चिंटुआ चला रहा है लगता है अब हम तीधा उपर जाने वाले है ये क्या पकवास कर रहा है चिंटुआ हमें कुछ नहीं होगा यहां हम प्रेंपो तकराने वाले हैं और आजपोस रहे हो कि हमें कुछ नहीं होगा हम बचिगाए चिंकी लेकिन वो नहीं बचा अरे चलो देखते है उसे यह हाथी हमें बचाने के लिए अपनी जान गवा दी अरे यह हाथी अभी जिंदा है देखो अभी इसकी सासे चल रही है रुको मैं अभी डाक्टर को बुला कर लाता हूँ यह हाथी कितना बढ़िया था इसने हमें ट्रेंड से बचा लिया लेकिन अब यह बच पाएगा की नहीं पता नहीं अरे हटो डाक्टर आ गया हाँ तुम सब इसे पकर लो तब तक मैं जल्दी से दर्द कम करने वाला इंजेक्शन लगा देता हूँ जर्द कम करने वाला इंजेक्शन लगा दिया है अब इसे किसी भीतरा हो मेरे हास्पीटल तक ले जाना पड़ेगा नहीं तो यह बच नहीं पाएगा इतना बढ़ा हाथी है इसे हम उठा कर कैसे ले जाएंगे हाँ डक्टर, इसे हम हस्पिटल तक नहीं ले जा पाएंगे अरे इसको ट्रेन ने टकर मारी है, ये यहाँ ज्यादा देर तक नहीं बच पाएगा इस हाथी ने हम सबको उस ट्रेन से बचाया है, तो हमें भी इसको बचाना चाहिए मामी देखो, ये वही वाली ट्रेन थी ना, जिसने हाथी को टकर मारा हाँ, ये वही ट्रेन है मैंने हाथी का पैर कस के बाद दिया है, अब खिच चिन तुआ, फिगे खिचता हूँ अरे वाह, ये टेम्पो कितना मजबूत है, इसने हाथी को खिच लिया इतने बड़े हाथी को टेम्पो से खिचोगे, तो टेम्पो टूटे गा ही मेरा टेम्पो तो पीच में से ही उखर गया, अब क्या करूँ रुको मैं बुल्डोजर लेकर आता हूँ, बुल्डोजर इस हाथी को जरूर खिच लेगा ममी देखो हाथी को क्या हो रहा है अरे हाथी को क्या हो रहा है, तो यह मरने वाली तो नहीं है मैंने तो दर्द कम करने वाला इंजेक्शन लगाया था लगता है उसका असर कम हो गया है, इसलिए हाथी दर्द से तडप रही है पचंदी कुछ करो डाक्टर और इसे बचाओ जब तक ये मेरे हस्पिटल तक नहीं पहुँ जाती तब तक मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा हाँ हटो सब मैं पुल्डजर देकर आ गया अब हाथी पचंदी उखाओ पापा इस हाथी को तो बुल्डजर भी नहीं उठा पा रहा है अब क्या होगा हाथी का पापा क्या कर रहे हो जब दी उठाओ इसे मैं क्या करूँ ये बुल्डजर हाथी को उठा ही नहीं पा रहा है एक बार और कोशिश करो जी ली क्या करता हूँ येलो, बुल्डोजर भी तूट गया अब क्या होगा, हम कैसे ले जाएंगे इसे मेरे पास एक उपाए है कुछ से उपाए है? ट्रेन, देखो ट्रेन वहाँ स्केशन पर खरी है हाँ? ट्रेन हाथी को जरूर खिच लेगा तू पगला गया है क्या चिंटुआ? वो ट्रेन क्या तेरे बाप का है जो तू ट्रेन से हाथी को खिचेगा नहीं नहीं, चिंटुआ सही कह रहा है मेरा हास्पिटल भी तो ट्रेन के लाइन के पास ही है तो ट्रेन चलाएगा कोण? मैं चलाऊंगा मैंने एक बार ट्रेन चलाया है ठीक है तो तुम जाओ और ट्रेन को घुमा कर लाओ तब तक मैं बुल्डोजर से हाथी को ढगेर कर लाइन के पास करता हूँ चाक्षर सहाब ये हाथी बच तो जाएगा न अगर समयर हते ये हस्पिटल पहुच गया तो जरूर बच जाएगा अमने हाथी का पैर ट्रेन से बार दिया है चलो अब तुम सब भी ट्रेन में आ जाओ चलो ममी अब ट्रेन को ले चल चिन्टुआ ठीक है पापा अरे चिन्टुआ आगे से एक और ट्रेन आ रही है अब ये दूसरी ट्रेन इतली जंदी कैसे आ गई है अब उससे पहले मुझे उस लाइन को क्रॉस करना पड़ेगा और ट्रेन को चलाता हूँ अब तुम सब भी देखो आगे से इसी लाइन पर एक और ट्रेन आ रही है या अज का दिल तो बहुत बुरा है ममी चीडिया घर देखने चले थे अब उपर जाने का समय आ गया है लगता है अब दोनो ट्रेन की दाकर होकर रहेगी अब जिद्वा क्या कर रहा है चल्दी कुछकार अब बहुत देर हो तीगी है पाबा रही अब दादा कमर तूट गई उठा भी नहीं जा रहा है पापा ममी डाक्टार चिंकी कहो तुम सब अब चिंटुआ तू ठीक तो है तुझे कहीं चोट तो नहीं लगी ठोड़ी सी चोट लगी है पापा लेकिन ममी और चिंकी कहा है पापा चिंकी के आवाज इस ट्रेन के डबे में बैचे थे अब चिंटुआ उन्हें भूलते हैं हाँ चलो पापा ये चिंकी के ममी दातर वाजग चेहो के तूंसाभ चिंकी ममी चेहो चिंटू बाचाओ हो में अब चापा अब अपाख बिकुआ बोली हाँ? रिकिना वाज ये गाहसे बाजब बाचाओ बापा चिंकी के आवाज सुटें के दबेसे आया है तो चलो जंदी चल कर छेखते हैं उस डबे में अरे जिंगी तुम ठीक को हो हाँ हम ठीक हैं, लेकिन हम यहां से निकल नहीं बार रहे हैं पापा जंदी कुछ करो, और उन्हें ट्रेन के डबे से बाहर निकालो में क्या करू test दब्बे के दर्वाजे नीचे दबे है उसे हम खूल नहीं पाएंगे मुझे यहाँ से बाहर निकालो मुझे उस हाथी का इलाज करना है अरे हम हाथी को तो भूली के पापा कहां है वो देखो वो वहाँ पर है अरे मुझे निकालो यहां से, नहीं तो वो हाथ ही मर जाएगी मैं इस लोहे को तोर दूंगा अपया तुम कितना भी दम लगा ले, तुस लोहे के होड़ को तोर नहीं पाएगा तो आप तोरो ना, खाली बकरेती ही का रहे हो खुबो, देखो वो बुल्डोजर अभी भी वही पर है, मैं उसे लेकर आता हूँ तुम वही पर होई चिंपी और मम्मी, पापा बुल्डोजर लेकर आ रहे है अरे डक्टर, वो हाथी खीर से घर्ट के तरप रही है, अब क्या होगा उसका होगा क्या, वो टैब होई जाएगी तो बचाओ उसे इसलिए तो कह रहा हूँ कि निकालो मुझे प्रेल के डपे पर से उतार चेकिन दुआ, मैं बुल्डोजर से डपे को सिधा करने की कोशिस करता हूँ ठीके पापा इसे जंदी सिधा करो क्या कर रहे हो पापा, यहां में चोट लग रही है पोलिसी चोट पर दास्ट कर लो, तभी तो वहां से लिकर पाओगे ठीक है जी, जैसा तुम्हारे पापा कह रहे हैं, तु ऐसा ही कर चिंग किया देखा चिंग्टुआ, मेरा बुल्डजर ने ट्रेल के दब्बे को सिधा कर दिया अरे हां पापा, लेकिन हाथी को उठाते वक्ताब का बुल्डजर हग दिया था चुप कर, पापा हम बच गए हाथी कहा है, हाथी कहा है हाथी उधर है डक्टर साहाब तू चिंटा मत कर हाथी, मैं तुझे बचा हूँगा किसे किसी भी तरह से ले चलो तुम सब लेकिन कैसे, रुको मेरे बास से कुपाए है हाथी को अगर हम हाथी को ट्रेल की पड़रियों पर बुल्डजर से खीचे तो जरूर हाथी को ले जा पाएंगे तो जल्दी कड़ो चिंटुए के पापा ठीके दोसिस करता हूँ मम्मी, इस हाथी को ट्रेंचे भुकर लगे पहुँ तेर हो गया है पता नहीं ये बच पाएगी कि नहीं चुपकर मैं इसे जरूर बचा लूंगा अरे देखो रहा सब, गुल्डोचर हाथी को खीच रहा है खीचते रहो पापा और हाथी को ले चलो हस्पीटल साथ इसकी हालत तो बहुत खराब है चिंटुए के पापा क्या? क्या हुआ है इसे डाक्टर? इस हाथी को ट्रेंचे बहुत चोट लगी है इसका दोनों आगे का पैर तूट गिया है गिया? तब तो यह चल भी नहीं पाएगी मम्मी अब तू क्यो रोने लगी चिंटिया? मैं इसलिए रो रही हूँ पापा ती इसने हम सब को बचाया और अब यह खुद नहीं चल पाएगी यह जरूर चल पाएगी इसके दोनों पैरों का पलास्टर करना पड़ेगा तो जल्दी करो लेकिन मेरे पास पलास्टर खत्म हो चुगा है तुम्हें जल्दी पलास्टर लेकर आना होगा लेकिन वो मिलेगा कहा? वो यहां से बहुत दूर है और वो भूतिया पेर के पास में है मैं जाके लेकर आता हूँ लेकिन जल्दी लाना चिंटुआ इस हाथी की तब्यात बहुत खराब हो गई है तुम चिंता मत करो डाक्टर मैं जल्दी लेकर आ जाऊंगा अरे पापा लेकिन पलास्टर तो लाना ही पड़ेगा अगर इस हाथी को बचाना है तो लेकिन अब चिंटुआ का क्या होगा अजी आप क्यों नहीं गया वहाँ मैं क्या करता वो पहले ही भाग गया चलो अब तुम सब वहां जाकर चिंटुआ के आने का इंतिजार करो दोरते दोरते हलत थराब हो गई है और मैं वहां दोर कर जंदी नहीं पहुच पाऊंगा च्या करूँ अब मिल गई सावारी अब बकरी पर बैठ कर जाऊंगा ममी देखो फिर से हाथी दर्ट से तरफ रही है डक्तर, डक्तर अरे हो डक्तर, सूगया क्या लगता है वह सोही गिया है डक्तर, डक्तर, अरे हो डक्तरवा अब जाकर उसे जंदी जगाओ नहीं तो चिंटुआ क्याने से पहले ही हाथी टेया बोल जाएगी उनको जाता हूँ अबे डक्तरवा उठ, देख हाथी को क्या हो गया है अबे उठ चिंटिया, वो डक्तरवा तो उठी नहीं रहा अब क्या होगा हाथी का दूपो मम्मी अब मैं इसे जगाती हूँ चोड आगे, चोड आगे, चोड आगे, चोड आगे, चोड आगे, भागो, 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 भागो अबे कोई चोड नहीं आये है देख हाथी को क्या हो गया है अरे इसे फिर से दर्द कम करने वाला इंजेक्शन लगाना पड़ेगा तो लगा जल्दीन, ने लगाता हूँ क्या क्या तू नहीं चलेगी चल कुटिया अज़ चल कुटिया नी मैं तुझे आप नहीं बारूंगा अर्य दादा गिरा गिरा इतना धेर हो गया और अभी तक चिंटुआ पलास्टर लेकर नहीं आया आ जाएगा आ जाएगा तुम्हें चिंटा मत करो अब कैसे चाओं वो बक्री भी भार गई अरे हमारे गामे हेलिकाप्टर अब हेलिकाप्टर ही मुझे वहाँ जल्दी पहुंचा सकता है हाँ आ हाँ मजा आ गया सुसु करके चलो अब हेलिकाप्टर को उड़ाया जाए चलो अब जालू होजा हेलिकाप्टर मुझे गोली मत मारना तो भूतिया पेर के पास ले चलता हूँ अब इसको इंजेक्सटों पेभी खरक नहीं पढ़ रहा अब जल्दी से जल्दी प्लास्टर करना ही पढ़ेगा लेकिन चिल्टुआ तो अभी आया ही नहीं चल अब निकल ले ये बंदूप नहीं केला है गिर्या लेको में ले आया पलास्टर एक महीना पुरा हो गया है अब पलास्टर कटने के बाद हाथी चल पाएगी हाँ अब हाथी खड़े होकर चल पाएगी गुर्पोई से पलास्टर को काट के निकलता हूँ